ओम श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का। ज्योतिष की जानकारी के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मेरी भगवान से यही प्रार्थना है कि सभी जीवन में सुखी रहें, स्वस्थ रहें, उन्नति करें, किसी को भी दुख तकलीफ और कष्ट न हो। इसी भावना के साथ आज हम तीन ग्रहों की युति के क्रम में सूर्य चंद्र मंगल की युति के ऊपर विचार करेंगे। जब जन्मपत्री में किसी भाव में ये तीनों ग्रह इकट्ठे होते हैं तो जातक के जीवन के ऊपर इसका कैसा प्रभाव पड़ता है, इस विषय के ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे। सूर्य चंद्र मंगल तीनों ग्रह आपस में मित्र माने गए हैं और इस युति का जातक के जीवन के ऊपर बहुत अच्छा और शुभ प्रभाव पड़ता है। जब तीन ग्रहों की युति होती है तो कोई ना कोई ग्रह मंदा अवश्य हो जाता है। उसी प्रकार सूर्य चंद्र मंगल की युति में संभवतः केतु कुछ मंदा हो सकता है, जातक को संतान सुख में कमी हो सकती है और मंगल संबंधी एक बुरा प्रभाव मिलता है रक्त के ऊपर। ऐसा जातक को रुधिर विकार होता है, रक्त विकार होता है, खून की खराबी से संबंधित समस्याएं ऐसे जातक को रह सकती हैं। सूर्य चंद्र और मंगल इन तीनों ग्रहों की युति के ऊपर शास्त्र में एक श्लोक प्राप्त होता है, उसके ऊपर हम विस्तार से चर्चा करेंगे और सभी बारह भावों में इस युति का क्या फल होता है इसके ऊपर भी हम विचार करेंगे। तो संस्कृत का श्लोक इस प्रकार है। यंत्राश्म कूट कुशलो सृगवेदना पीड़ितो तिशूरश्च आदित्य चंद्र भौमे रेकस्थिर जायते सुत तो विहीन। जब आदित्य चंद्र भौम मतलब सूर्य चंद्र मंगल एक राशि में इकट्ठे हो जाते हैं तो ऐसा जातक यंत्राश्म कूट कुशलो, ऐसा जातक यंत्र का निर्माण करने में कुशल होता है। जातक किसी प्रकार का समाज उपयोगी यंत्र का निर्माण कर सकता है, किसी यंत्र का आविष्कार कर सकता है, अथवा ऐसा जातक यंत्र बनाने का काम कर सकता है। जैसे यंत्र में ऐसी चीजें आ जाती हैं, जैसे कोई लोहे की कोई वस्तु से कोई किसी प्रकार का यंत्र बनाना, कोई इंजन बनाना, इस तरह से कोई भी वस्तु इसमें आ सकती है। यंत्र का निर्माण करने में ऐसा जातक कुशल होता है। और ऐसे जातक को पत्थरों से भी लाभ होता है। ये जातक कोई ऐसे पत्थरों के कारीगर हो सकते हैं जो पत्थरों की मूर्तियां बना सकते हैं और पत्थरों से भी इन जातकों को लाभ होता है और पत्थर काटने का बहुत अच्छा कारीगर ऐसा जातक होता है। और सूर्य चंद्र मंगल की युति के प्रभाव से ऐसे जातक कुछ नकलची भी होते हैं। नकली चीज बनाने में ऐसे जातक बहुत दक्ष होते हैं, हूबहू वैसी ही चीज ये बना देते हैं। अर्थात ऐसे जातक नकल करने में भी बहुत कुशल होते हैं। किंतु इस युति का एक मंदा प्रभाव पड़ता है, रक्त दोष, रुधिर विकार, खून संबंधी खराबियां ऐसे जातक में रह सकती हैं, खून दूषित हो सकता है। और सूर्य मंगल, ये इनका स्वभाव बहुत तेज है, एक अग्नि के समान इनका स्वभाव है। तो ऐसे जातक बहुत पराक्रमी होते हैं, किसी से डरने वाले नहीं होते, शेर दिल होते हैं और शत्रु का नाश करने में समर्थ होते हैं। शत्रु ऐसे जातकों के सामने ठहर नहीं पाते। किंतु इस युति का एक मंदा प्रभाव संतान के ऊपर भी होता है। ऐसा जातक संतानहीन भी हो सकता है। संतान सुख में ऐसे जातकों को कमी होती है। जब सूर्य चंद्र और मंगल की युति जन्मपत्री में किसी भाव में होती है। और देखा गया है कि यदि इस युति में इस युति के ऊपर मंदे ग्रहों की दृष्टि पड़ रही हो, पाप ग्रहों की दृष्टि हो, अशुभ ग्रहों की दृष्टि हो, ऐसी स्थिति में जातक चमड़ी संबंधी रोग से ग्रस्त हो जाता है। एक पहले से रक्त विकार, तो रक्त विकार से संभव है कि चमड़ी संबंधी रोग जातक को हो सकता है, कोई कुष्ठ रोग हो सकता है अथवा अन्य प्रकार के चमड़ी के रोग ऐसे जातक को हो सकते हैं। सूर्य चंद्र मंगल के पड़ने वाले प्रभावों के ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे। इस योग के प्रभाव से एक प्रकार का लक्ष्मी योग भी बनता है। ऐसा जातक बहुत धनवान हो सकता है। कुल परंपरागत धन की प्राप्ति जातक को होती है और चिरकाल तक धन जो है वो स्थायी रहता है। घर में लक्ष्मी का वास होता है और ऐसे जातकों का बड़ा भाई भी धनवान होता है, अमीर होता है। और देखा गया है कि सूर्य और मंगल की युति जब किसी भाव में होती है तो चंद्रमा कुछ मंदा हो जाता है। यहाँ पर चंद्रमा कुछ मंदा हो सकता है, चंद्रमा के फल कुछ मंदे हो सकते हैं, क्योंकि अक्सर सूर्य चंद्र मंगल की युति अमावस्या के दिनों में बनती है। जब चंद्रमा मंदा होता है, चंद्रमा बलहीन हो जाता है। तो यहाँ पे चंद्रमा को थोड़ा सा ठीक करने के लिए, अच्छी तरह से इसको बल देने के लिए ऐसे जातकों को चाहिए कि गर्म दूध में मीठा डालकर, केसर डालकर उस दूध को पीना चाहिए, जिससे चंद्रमा जो है वो बल प्राप्त करता है। ऐसे जातकों का भाग्य उनके जन्म की तारीख के अनुसार भी होता हुआ देखा गया है। जैसे किसी जातक का जन्म यदि बीस तारीख को होता है तो देखा गया है कि बीस साल की उम्र में ऐसे जातक का भाग्य उदय हो जाता है। और जो धनवान परिवार, संपन्न परिवार में होते हैं, उनका इससे भी पहले भाग्य उदय हो सकता है। और ऐसे जातक सूर्य चंद्र मंगल के प्रभाव से ऐसे जातक उच्च नौकरी प्राप्त करते हैं। कोई उच्च अधिकारी हो सकते हैं, कोई I P S अधिकारी हो सकते हैं और कोई सिविल सर्विस में कोई उच्च अधिकारी हो सकते हैं, जज आदि की पोस्ट भी ऐसे जातक प्राप्त कर सकते हैं। और ज़्यादातर यदि तीसरे और छठे भाव में इस ग्रहों इन ग्रहों की युति हो तो ऐसे जातक पुलिस की नौकरी में नाम रोशन करते हैं। सेना की नौकरी में भी ऐसे जातक उच्च पद को प्राप्त कर सकते हैं। यदि कुंडली में मेघ वृश्चिक राशि में चंद्रमा सूर्य और मंगल के मध्य में हो तो ऐसी स्थिति में जातक को अग्नि से भय रहता है, आग से जलने की संभावना होती है। और यदि यही युति कन्या राशि में हो और चंद्रमा पाप ग्रहों के मध्य में हो, क्योंकि सूर्य और मंगल को पाप ग्रह भी माना गया है, तो जब चंद्रमा दोनों ग्रहों के मध्य में होगा तो ऐसी स्थिति में जातक में खून की खराबियां ज्यादा देखने को मिलेंगी और शोथ पीड़ा भी हो सकती है, कोई व्रण भी जातक को हो सकता है, कोई घाव ऐसा हो सकता है जो रक्त दोष के कारण हुआ है। और यदि यही युति मकर राशि और कुंभ राशि में हो और चंद्रमा पाप ग्रहों के मध्य में हो तो ऐसी स्थिति में जातक का जीवन कष्टमय हो सकता है, जातक को बहुत से कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। और यदि सूर्य चंद्र मंगल की युति कन्या राशि में हो और इन ग्रहों के ऊपर पाप ग्रह की दृष्टि हो तो ऐसी स्थिति में जातक के जो सगोत्री हैं, जो जातक के बंधु बांधव हैं, ऐसे जातक जातक को कष्ट पहुंचाते हैं, अनिष्ट करते हैं, जातक का उसके साथ झगड़ा होता है और जातक के लिए ऐसा झगड़ा बहुत भारी हो सकता है, जीवन के ऊपर प्रश्न चिन्ह भी हो सकता है। सूर्य चंद्र मंगल की युति जिन जातकों की कुंडली में है, ऐसे जातकों के लिए चार कोने का मकान जो है वो बहुत शुभ होता है, अच्छा फल जातक को मिलता है। यदि मीन राशि में यह युति हो और पाप ग्रहों की दृष्टि हो तो ऐसे स्थिति में जातक को जल से भय होता है, गहरे जल में ऐसे जातकों को स्नान नहीं करना चाहिए। तो आइए आगे विचार करते हैं कि बारह भावों में इस युति का कैसा प्रभाव होता है जातक के जीवन के ऊपर। भाव एक में विचार करते हैं, ऐसे जातक बहुत उच्च अधिकारी होते हैं, एक तरह से राजयोग जातक की कुंडली में होता है। कुछ जातक का स्वभाव कुछ क्रोधी भी हो सकता है। यदि सिंह राशि में यह युति लग्न में बनती हो तो जातक को नेत्र विकार होता है, नेत्र रोग की संभावना जातक को रहती है। यदि मीन राशि में सप्तम भाव में शनि हो तो ऐसी स्थिति में पत्नी को कष्ट की संभावना रहेगी। और यदि मकर राशि में शनि पंचम भाव में हो तो संतान को कष्ट होता है। और यदि भाव दो में शनि हो तो ऐसे जातक अंगहीन भी हो सकते हैं, जातक कुछ विकलांग भी हो सकते हैं। और यदि विचार करें सूर्य चंद्र मंगल के अन्य प्रभावों का भाव एक में, ऐसे जातकों को चाहिए कि वो अपने माता पिता का आशीर्वाद प्राप्त करें, उनके चरण धोकर आशीर्वाद प्राप्त करें, जिससे जातक के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। और यदि इस युति में अष्टम भाव में शनि हो तो जातक को पेट रोग से समस्या होती है, उदर रोग की समस्या होती है। और सूर्य चंद्र मंगल में से दो पाप ग्रहों की दृष्टि सप्तम भाव के ऊपर होगी, जिसके कारण गृहस्थ सुख भी मंदा होता देखा गया है। अकेला सूर्य भी यदि लगन में हो तो भी गृहस्थ सुख मंदा हो जाता है। यहाँ सूर्य के साथ मंगल भी दो पाप ग्रह सप्तम भाव को देखेंगे तो गृहस्थ जीवन में जातक के समस्याएं रह सकती हैं। सूर्य चंद्र मंगल के लगन में होने से ऐसे जातक एक सरकारी उच्च अधिकारी हो सकते हैं।
और सरकार के द्वारा ऐसे जातकों को आय होती है। सिविल सर्विस में ऐसे जातक उच्च अधिकारी हो सकते हैं और ऐसे जातक अच्छे डॉक्टर भी हो सकते हैं। डॉक्टरी के कार्य से भी ऐसे जातकों को लाभ मिलता है। यदि कुंडली में चौथे भाव में, पंचम भाव में कोई शत्रु ग्रह हो तो सूर्य चंद्र मंगल की शुभता में कमी आएगी और जातक के ऊपर मंदा प्रभाव भी पड़ सकता है। यदि मंगल मंदा हो रहा हो तो ऐसी स्थिति में जातक लड़ाई झगड़ों में घिरा रहेगा, जो जातक के लिए ठीक नहीं होगा। आगे विचार करते हैं भाव दो में। जब सूर्य चंद्र मंगल की युति कुंडली में भाव दो में होती है, ऐसी स्थिति में जातक जितना दान पुण्य परोपकार करता है उतना ही जीवन में सुखी रहता है, उतना ही जातक का कल्याण होता है। अक्सर देखा गया है कि दूसरे भाव में सूर्य चंद्र मंगल की युति होने पर धन संबंधी बंधु बांधवों से झगड़े, कोर्ट केस आदि की संभावना रहती है। स्त्रियों के कारण भी घर में झगड़ा हो सकता है और जमीन जायदाद संबंधी झगड़े भी घर में हो सकते हैं। और इस युति के दूसरे भाव में होने पर जातक को चाहिए कि वो किसी के यहाँ दूध नहीं पीना चाहिए, किसी का चंद्रमा की वस्तुएं दान नहीं लेनी चाहिए, फ्री में दूध न पिए और किसी से चावल का दान न लें, दूध का दान नहीं लेना चाहिए। यदि इस भाव में मंगल बद हो, वैसे तो सूर्य और चंद्रमा के साथ मंगल होने पर मंगल बद नहीं होता, किंतु अगर कहीं अपाप ग्रहों की दृष्टि के प्रभाव से अशुभ राशि में यदि मंगल बद हो रहा हो तो ऐसी स्थिति में घर में लड़ाई झगड़े रह सकते हैं। और सूर्य चंद्र मंगल की युति का दूसरे प्रभाव में अक्सर देखा गया है कि बहुत उत्तम फल प्राप्त होता है। ऐसा जातक जीवन में बहुत उन्नति करता है, मान और यश की प्राप्ति होती है। यदि यहाँ पे चंद्रमा कुछ मंदा हो रहा हो तो ऐसी स्थिति में पैतृक संपत्ति जातक को प्राप्त नहीं होती, पैतृक संपत्ति की हानि संभव है। चंद्रमा को शुभ करने के लिए चंद्रमा की वस्तुएं घर में कायम करनी चाहिए। हरे रंग का कपड़ा कन्याओं को कन्या पूजन करके दान करना चाहिए। और ऐसे जातक को चाहिए कि सुख दुख में अपने भाई बंधुओं की सहायता करता रहे तो उसके धन में बरकत होती है। अपने भाइयों के साथ मनमुटाव हो सकता है तो उसको दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। होटल, ढाबा और मिठाई की दुकान से ऐसे जातक लाभ प्राप्त करते हैं। यदि इस युति के ऊपर किसी पाप ग्रह की दृष्टि हो, शनि की दृष्टि हो, राहु की दृष्टि हो, तो ऐसी स्थिति में जातक को त्वचा संबंधी रोग हो सकते हैं, चमड़ी के संबंधी रोग हो सकते हैं, कुष्ठ संबंधी रोग हो सकते हैं। और यदि दूसरे भाव में सूर्य चंद्र मंगल की युति किसी स्त्री की कुंडली में है तो ऐसी स्थिति में ऐसी स्त्री विकल नयन हो सकती है, उसकी एक आंख खराब हो सकती है, एक आंख में कोई रोग हो सकता है। भाव तीन में सूर्य चंद्र मंगल की युति का यदि विचार करें तो ऐसे जातक अपने लिए तो भाग्यशाली होते हैं, किंतु दूसरों के लिए ऐसे जातक बहुत स्वार्थी हो सकते हैं। और यदि ऐसे जातक मंदा आचरण करते हैं तो इससे इनका सूर्य बहुत मंदा हो जाता है। और अक्सर देखा गया ऐसे जातकों को नौकरों से नुकसान होता है। अपने नौकरों से जातक को सावधान रहना चाहिए। और यदि ऐसे जातक बकरी के दूध का सेवन करते हैं तो इनको छाती संबंधी कोई रोग की संभावना रहती है। और अक्सर ऐसे जातकों को नुकसान का सामना करना पड़ता है। यदि ऐसी स्थिति है, नुकसान से बचने के लिए ऐसे जातकों को अपनी बेटी के जन्मदिन के ऊपर हरे वस्त्रों का दान करना चाहिए। और अक्सर ऐसे परिवार जो हंसता खेलता परिवार होता है, ऐसे परिवार को एकदम किसी की नजर लग जाती है जिससे सब कुछ नष्ट हो जाता है। ऐसी स्थिति में यदि जातक का कोई पुत्र है तो पुत्र के जन्मदिन के ऊपर सूर्य की वस्तुएं, गुड़ आदि का दान करना चाहिए जिससे नजर नहीं लगती। ऐसे जातक जितने नम्र होंगे उतना ही जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। ऐसे जातकों को अकड़ नहीं रखनी चाहिए, अहंकार नहीं रखना चाहिए। और ऐसे जातक सेना पुलिस में भी नौकरी प्राप्त करते हैं। भाव चार में सूर्य चंद्र मंगल की युति के ऊपर विचार करते हैं। ऐसे जातक राज सुख से राज सुख प्राप्त करते हैं। एक राजा के समान ऐसे जातकों का जीवन होता है। कुंडली में राजयोग का फल जातक को प्राप्त होगा। ऐसा जातक बहुत वैभव संपन्न होता है, ऐश्वर्यवान होता है, सभी प्रकार की सुख सुविधाएं ऐसा जातक प्राप्त करता है। यदि इस युति के ऊपर पाप ग्रहों की दृष्टि हो तो जातक को त्वचा संबंधी रोग हो सकता है, रुधिर विकार होगा। और यदि कुंडली में शनि सप्तम भाव में हो तो ऐसी स्थिति में देखा गया है कि जातक को नेत्र संबंधी रोग हो सकता है, रात्रि के समय कम दिखाई देता है। ऐसे जातक बहुत जल्दबाज हो सकते हैं, हर काम को बड़ी जल्दी जल्दी में करने वाले होते हैं। इसलिए ऐसे जातकों को धैर्य रखना चाहिए, किसी काम में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, जल्दबाजी से काम बिगड़ जाता है, धैर्य रखना चाहिए। ऐसे जातक विदेश यात्रा भी कर सकते हैं। बुध यदि कुंडली में पंचम भाव में हो तो माता को कष्ट रह सकता है, और यदि कुंडली में शनि दसम भाव में हो तो ऐसे जातकों को जल से भय होता है, गहरे जल से भय होता है, और किसी नुकीली चीज से ऐसे जातकों को चोट लग सकती है, और नुकीली चीज से नुकीली चीज का जातक के ऊपर प्रहार होने से जातक के जीवन संबंधी प्रश्न चिन्ह खड़ा हो सकता है। गुरु यदि कुंडली के छठे भाव में हो तो पैतृक व्यवसाय से जातक को लाभ होता है, और यदि शनि नवम भाव में हो या ग्यारहवें भाव में हो तो इससे बहुत शुभ योग बनेगा, जातक वैभव संपन्न होगा। और यदि कुंडली में सूर्य या चंद्रमा अष्टमेश हो, अष्टम भाव का स्वामी हो, तो माता के सुख में कमी हो सकती है, और यदि गुरु अष्टम भाव में हो तो जातक कुछ डरपोक स्वभाव का हो सकता है। और यहाँ इस कुंडली में यदि शनि दसम भाव में हो तो इस युति के मंदे फल जातक को प्राप्त होते हैं। भाव पांच में सूर्य चंद्र मंगल की युति का विचार करें तो ऐसा जातक का जीवन बहुत सुखमय जीवन होता है। ऐसे जातक बहुत भाग्यशाली होते हैं, धनवान होते हैं, उच्च नौकरी ऐसे जातक प्राप्त करते हैं, सरकारी नौकरी भी ऐसे जातक प्राप्त करते हैं। यदि इस योग में शुक्र सप्तम भाव में हो तो जातक विशेष धनी होता है। यदि गुरु दसम भाव में हो तो जातक के एक से अधिक विवाह होते हैं, और यदि शनि तृतीय भाव में हो तो संतान सुख में कमी होती है। पेट रोग की समस्या जातक को यहाँ रह सकती है, और जातक कुछ लोभी स्वभाव का हो सकता है, कृपण स्वभाव का हो सकता है। पंचम भाव में इस युति के होने पर जातक को चाहिए कि भगवान सूर्य को नमस्कार करे प्रतिदिन, और यदि यह युति कुंभ राशि में पंचम भाव में हो तो बड़े भाई के जीवन के ऊपर कष्ट होता है, बड़े भाई के सुख में कमी आती है। यदि कुंडली में गुरु पहले भाव में हो तो राजयोग बनेगा, राजा के समान सुख जातक प्राप्त करेगा। और यदि यह युति वृश्चिक राशि में हो तो जातक को जलोदर और रोग की संभावना रहती है। नवम भाव में गुरु हो तो अति शुभ योग बनेगा।
भाव छह में इस योग का विचार करें तो भाव दो में यदि शनि और राहु हो तो छठे भाव के ऊपर मंदा प्रभाव पड़ता है, तो ऐसे में जातक के ऊपर मंदा फल होगा। और ऐसे जातक यदि शनि दूसरे भाव में ना हो तो ऐसे जातक बहुत साहसी होते हैं, पराक्रमी होते हैं, पुलिस और सेना में नौकरी प्राप्त करते हैं और ऐसे जातक बहुत क्रोधी भी हो सकते हैं। यदि कुंडली में शनि बारहवें भाव में हो तो स्त्री सुख में कमी आती है और माता के सुख में भी कमी आती है। माता का संबंध जातक के साथ कुछ अच्छा नहीं होता, कलहकारक होता है। और यदि अन्य प्रकार से विचार करें तो छठे भाव में इस युति के होने से भाई को नुकसान की संभावना रहती है। और यदि बुध अष्टम भाव में हो तो माता के सुख में कमी होती है। सप्तम भाव में यदि राहु हो, अष्टम भाव में शनि हो तो भाई अल्पायु हो सकता है। और यदि कुंडली में लगन में राहु हो तो ऐसे जातक को मृगी संबंधी रोग भी होते देखे गए हैं। और यदि छठे भाव में यह युति सिंह राशि में किसी अशुभ राशि में यह युति बनती हो तो ऐसा जातक किसी शेर या हाथी के द्वारा घायल भी हो सकता है। यदि लग्न में राहु हो तो भी इसका मंदा फल जातक को मिलता है। भाव सात में सूर्य चंद्र मंगल की युति का विचार करते हैं तो यदि छठे भाव में सप्तम भाव में सॉरी सप्तम भाव में यदि सूर्य चंद्र मंगल की युति किसी स्त्री की कुंडली में हो तो उसके नयन विकल हो सकते हैं, एक आंख से एक आंख काम नहीं करेगी या एक आंख में कोई रोग रह सकता है। और सभी की यदि कुंडली में विचार करें तो ऐसा जातक बहुत धनवान होता है, ऐसे जातक का परिवार बहुत बड़ा होता है। किंतु सप्तम भाव से गृहस्थ सुख का विचार किया जाता है। अब दो पापी ग्रह इस भाव में होंगे जिसके कारण स्त्री सुख में कमी होगी। ऐसे जातक का विवाह बहुत विलंब से होता है या विवाह नहीं होता। और इन ग्रहों के प्रभाव से ऐसे जातक कुछ लोभी स्वभाव के भी हो सकते हैं। और आगे अष्टम भाव में यदि सूर्य चंद्र मंगल की युति हो, ऐसी स्थिति में यदि शनि राहु इन पाप ग्रहों की दृष्टि इस युति के ऊपर हो तो जातक को चर्म रोग हो सकता है, रुधिर विकार हो सकता है, खून की खराबी और कुष्ठ रोग की संभावना होती है। और यदि यह युति किसी शत्रु राशि में हो तो ऐसी स्थिति में जातक अल्पायु भी हो सकता है। यदि तुला राशि में यह युति हो और पाप ग्रहों से दृष्ट हो तो जातक को हड्डियों से संबंधित रोग हो सकता है, कोई असाध्य रोग भी हो सकता है। यदि मीन राशि में सूर्य चंद्र मंगल की युति अष्टम भाव में हो तो देखा गया है कि ऐसे जातकों को बाईस वर्ष की आयु में बहुत कष्ट सहन करना पड़ता है। इस युति के अष्टम भाव में होने पर ऐसे जातकों को दूध का दान नहीं करना चाहिए, अपने चरित्र का ध्यान रखना चाहिए। भावनाओं में सूर्य चंद्र मंगल की युति होने पर यदि ऐसा जातक अपनी माता की सेवा करता है, माता के चरण स्पर्श करता है, पिता के चरण स्पर्श करके आशीर्वाद लेता है तो उसका भाग्य उत्तम होगा। ऐसा जातक अपनी माता के भाग्य से धनवान बनता है और ऐसे जातक उच्च अधिकारी भी हो सकते हैं, सरकार में उच्च अधिकारी हो सकते हैं, कोई I P S अधिकारी हो सकते हैं, सिविल सर्विस में हो सकते हैं और बहुत भाग्यवान होते हैं। किंतु इनका स्वभाव कुछ दुष्ट हो सकता है, कुछ कठोर स्वभाव हो सकता है और ऐसे जातकों की संतान जो है वो भी पूरी तरह से धनवान होती है। अक्सर देखा गया है कि यह युति जब नवम भाव में हो, कुछ मंदा प्रभाव हो रहा हो तो जातक को हृदय रोग की संभावना रहती है। सिंह राशि में यदि यह युति नवम भाव में हो तो ऐसी स्थिति में भाई के सुख में कमी आती है, भाई के जीवन के ऊपर प्रश्न चिन्ह लग जाता है। यदि ऐसे जातक का भाई जीवित हो तो निश्चय ही वो राजा के समान होता है। और नवम भाव में यह युति यदि वृश्चिक, कर्क, वृख और मकर राशि में हो और किसी पाप ग्रह से दृष्ट हो तो जातक को चमड़ी संबंधी समस्या होती है। आगे भाव दस में इस युति का विचार करें तो ऐसा जातक बहुत उच्च अधिकारी होता है, बहुत भाग्यशाली होता है और किंतु यदि चौथे भाव में शत्रु ग्रह हो तो इसका मंदा फल जातक को मिलता है, हृदय रोग की संभावना रहती है। और यदि कुंडली के छठे और सातवें भाव में पाप ग्रह हो तो ऐसे जातक को चौंतीस वर्ष की आयु तक कष्टों का सामना करना पड़ता है। इसके बाद में भाग्य उदय होता है। और यदि कुंडली के लगन में गुरु हो तो यहाँ पे राजयोग बनेगा। ऐसा जातक कुलदीपक होगा और भाग्यशाली होगा, कोई बहुत अच्छी पोस्ट के ऊपर नौकरी करेगा। अब भाव ग्यारह में इस युति का विचार करते हैं। ऐसे जातक बहुत भाग्यशाली होते हैं, दसम भाव के समान इसके भी बहुत अच्छे फल मिलते हैं, जातक उच्च अधिकारी होता है। किंतु यदि ऐसे जातक मांस मदिरा का सेवन करते हैं तो जातक को कष्टों का सामना करना पड़ता है, संतान के ऊपर बहुत कष्ट आता है।
यदि कुंडली में शनि उत्तम हो तो जातक का भाग्य भी उत्तम होता है। ऐसे जातक कुछ बहमी स्वभाव के हो सकते हैं, कुछ शक्की स्वभाव के हो सकते हैं और लोभी भी होते हैं। सरकार से इनको विशेष लाभ होता है। और यदि कुंडली में गुरु तृतीय भाव में हो तो राजयोग बनता है और ऐसे जातकों को पेट रोग की समस्या रह सकती है। और यदि ऐसे जातक राजनीति में आते हैं तो उनको राजनीति में सफलता की प्राप्ति होती है। अब विचार करते हैं भाव बारह में। यदि भाव बारह में सूर्य चंद्र मंगल की युति हो, ऐसी स्थिति में यदि कुंडली के दूसरे भाव में शत्रु ग्रह हो तो इस युति का मंदा फल होता है। किंतु यदि दूसरे भाव में शत्रु ग्रह न हो तो बारहवें भाव में यह युति बहुत उत्तम फल देती है। ऐसा जातक बहुत भाग्यशाली होता है, उत्तम जीवन व्यतीत करता है और सभी प्रकार के सुख प्राप्त करता है। तो ये है कुंडली में सूर्य चंद्र मंगल की युति का प्रभाव। यदि आपकी जन्मपत्री में भी सूर्य चंद्र मंगल की युति किसी भाव में है तो अपने अनुभव कमेंट में जरूर लिखें और अपने सुझाव जरूर दें। और ज्योतिष संबंधी किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया गया है। जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।